कैसे है दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी YouTube channel doctor Chandresh wave. तो दोस्तों डेली सीरीज का वीडियो है और आज जिस हिसाब से निफ्टी बैंक निफ्टी में काम हुआ उसको हम 15 मिनट टाइम फ्रेम और वन आवर टाइम फ्रेम में रिव्यू कर लेंगे। और उसके साथ ही साथ में जो है अपने कॉमोडिटी है, बिटकॉइन है साथ में, उसके बारे में जो है इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे डिटेल में। तो वीडियो पे जाने से पहले मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा कि दोस्तों आप हमारी जो यूट्यूब चैनल है उसको, हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन है उसको ऑन कर लीजिए ताकि फ्रीक्वेंटली आपको जो है नए नए अपडेट मिलते रहे दोस्तों। तो चलते हैं सीधा कमेंट सेक्शन में चले जाते हैं। एक बार कमेंट था नैन्सी निया जी का एक कमेंट था, बहुत ही एक नॉलेजेबल कमेंट था और एक बार मैंने पढ़ने के बाद मुझे भी खुद को लगा कि वाकई में मैं जो वीडियो बनाता हूँ कुछ तो समझ में आ रहा है आपको, ऐसा तो नहीं है कि मैं कुछ अलग ही लेवल की बात करता हूँ और फिर आप वीडियो में जो है वो चीज़ को समझ नहीं पाते। तो ठीक है नैन्सी जी, आपका कमेंट था पहला एमआरपीएल ऑलरेडी जो है वो बी टू सी लाइन में टाइम ले चुका है। जी हाँ, वो बात आपकी सही है। उसके साथ ही साथ में जो है ल्यूपिन और रिलायंस, तो तीनों चीज़ों में मैंने जो है ऑलरेडी, अगर आप पुराने वीडियो में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा कि जो एमआरपीएल है, सबसे पहले मैं उसका चार्ट ओपन करना चाहूँगा। तो एमआरपीएल में क्या सिनेरियो है उसमें मैं इसको मंथली टाइम फ्रेम में एक बार ओपन करना चाहूँगा ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ कि यहाँ पर जो है एमआरपीएल में सबसे पहले ये जो है ए वेव यहाँ पर इसने डेवलप किया है। ए वेव ये डेवलप करने के बाद एमआरपीएल ने यहाँ पर ये बी वेव डेवलप कर लिया है। ये बी वेव डेवलप करने के बाद यहाँ पर जो है सी वेव का इंडिकेशन सिस्टम का है चार्ट पे। अभी अगर ये वाकई में यहाँ पर सी वेव कंप्लीट हो चुका होता तो यहाँ पर जो सी वेव डेवलप होने में यहाँ पर जो वक्त लगा है इसको, उससे कम वक्त में यहाँ पर एमआरपीएल को ऊपर की साइड में ये जो है काट देना चाहिए था। तो आपकी बात सही है नैन्सी जी कि यहाँ पर ये जो कहीं ना कहीं ये ऊपर निकला था वहां पर ये ऊपर इसको खींच देना चाहिए था, बट प्राइस जो है वापस आ चुका है। तो ये जो अपना टाइम वाइज जो प्रिडिक्शन वाली बात है वो कहीं ना कहीं मंथली टाइम फ्रेम में मैंने देखा है बहुत सारे चार्ट में कि मंथली टाइम फ्रेम में वो कहीं ना कहीं जो वक्त है वो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाता है। बाकी जो छोटी टाइम फ्रेम है उसमें तो एग्जैक्ट परफेक्ट जो है अपना काम करता है। तो मंथली टाइम फ्रेम है और क्योंकि इसमें अपना स्टॉप लॉस है इसलिए मैं बोलता हूँ दो व्यू मेरे रहते हैं इसके अंदर। जो मैं ल्यूपिन में बोलता हूँ कि एक बार ल्यूपिन नीचे जा सकता है और एमआरपीएल में भी जो संभावना है, तो इसमें क्या संभावना है, अभी भी एमआरपीएल में ये संभावना है कि एक बार एमआरपीएल जो है ये वाले लो को काट सकता है और ये वाला लो इसका उन्नीस रुपए पे जो है लगा था, ठीक है। तो इसमें और क्या हो सकता है, ये रनिंग फ्लैट करेक्शन यहां से हो सकता है और अपना ये रनिंग फ्लैट करेक्शन ये जो है यहाँ पर अपना ए वेव बना लिया इसने, फिर बी वेव बना लिया और सी वेव कहीं ना कहीं यहाँ पर कंप्लीट करने के बाद यहाँ से इम्पल्स वेव जो है उसका स्टार्ट हो जाएगा। तो ये एक प्रकार से जो है रनिंग फ्लैट टाइप का सी वेव में एक पैटर्न जो है बनाकर ऊपर की साइड में निकल सकता है। और मंथली टाइम फ्रेम में अक्सर ये देखा गया है काफी सारे स्टॉक में कि ये सी वेव है उसका यहाँ पर ए बी सी में ये सी और बी और सी जो है वो एक उसको क्या बोलते हैं, ट्रायंगल टाइप का पैटर्न बोलते हैं। और मैं एग्जैक्ट उसका नाम अभी जो है मुझे याद नहीं है, बट उसको एक इसी प्रकार का जो है ये ये ट्रायंगल टाइप का एक करेक्शन करके करने के बाद जो है ऊपर की साइड में निकल जाता है। तो ये वाली भी पैटर्न अपनी इलियट वेव थियरी में है ऑलरेडी, ठीक है। मैं उसको एग्जैक्ट देखकर आपको परफेक्टली मैं बताऊंगा किस हिसाब से वो है जो चल रहा है। और सी वेव हो सकता है एमआरपीएल में ये पूरा का पूरा जो खेल चल रहा है ये सी वेव का ही खेल चल रहा हो, ठीक है। और यहाँ से उसका जीरो पॉइंट यहीं कहीं पे जीरो पॉइंट होगा और यहाँ से वो निकलना हो सकता है स्टार्ट कर दे। और उस वक्त पे यहाँ पर जो वक्त लगा है, यहाँ पर यहाँ से हो सकता है यहाँ तक का जो टाइम लगा है उससे कम वक्त में ये जो है यहाँ से ऊपर की साइड में ये पॉइंट को काट दे, ठीक है। तो ये इस हिसाब से हो सकता है एमआरपीएल में, वो हम इन फ्यूचर देख सकते हैं। बाकी आज का जो मूवमेंट था एमआरपीएल दोस्तों 81 रुपीस के आसपास था। मैंने बोला था कि एमआरपीएल हो सकता है 78, 79 और 76 पे आए, बट इसको हर डाउन साइड पे हर जगह पे इसको जो है बाय करना है एमआरपीएल को। और <clears throat> आई होप आपने उसकी अपॉर्चुनिटी का आज फ़ायदा उठाया होगा, उसको 81 रुपीज़ के आसपास कहीं ना कहीं अक्यूमुलेट करने की जो है कोशिश की होगी एमआरपीएल में, ठीक है। स्टॉक स्पेसिफिक हम नहीं जाते हैं, बट ये कमेंट रिगार्डिंग मैं इनको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ल्यूपिन, ल्यूपिन में देखिए बात आपकी बिल्कुल सही है, मैं ल्यूपिन में हमेशा आपको बताता भी हूँ कि संभावना बहुत ज़्यादा है कि ल्यूपिन जो है एक बार ये वाले पॉइंट जो है यहाँ पर 510 के पॉइंट से नीचे आए और यहाँ नीचे आने के बाद अपना लो बनाकर वो ऊपर की साइड में निकल जाए, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि ये ए बी और ये सी वेव पूरा का पूरा यहाँ डेवलपिंग मोड में अभी माना जाएगा और वो जो डेवलपिंग मोड में ये पूरा का पूरा होगा वो कंप्लीट होने के बाद अगर ऊपर निकल जाता है तो संभावना बहुत ज़्यादा है कि कहीं ना कहीं ये जो है उससे कम वक्त में फिर जो है ऊपर की साइड में काट देगा। उसके साथ ही साथ में मैं बोलता हूँ यहाँ zero to B trend line है, हो सकता है यहाँ सी वेव शॉर्ट है और ये zero to B trend line को अभी मैं बोल रहा था आपको कि प्रॉफिट बुक करना है 930 940 के आसपास, बट कहीं ना कहीं ये जो है ल्यूपिन उस जोन से भी ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो अभी हम इसको राइड करेंगे और कुछ नहीं करेंगे। संभावना बिल्कुल मैं मानता हूं यहां पर सी वेव कंप्लीट नहीं हुआ है, ऐसा हो सकता है ये सी वेव के लिए और नीचे आ सकता है और जो आ, मेरे गुरु है सत्ताईस अट्ठाईस साल से जिनका एक्सपीरियंस है ऑलरेडी मैंने उनके साथ में इस चार्ट को जो है डिस्कस किया है डिटेल में। उन्होंने भी मुझे यही बात बताई थी कि आप जो है यहाँ पर इसको ऐसा मत समझिए कि ये जो है ए बी और सी होकर ये ऊपर निकल गया है, ऐसा मत मानिए। यहाँ पर जो है ये पूरा का पूरा ए है, उसके बाद में ये बी है और कहीं ना कहीं सी वेव लगाने के लिए एक बार जो है इसको 400 या साढ़े चार सौ के जोन में ल्यूपिन को आना है। ये बात कंफर्म हुई है उनके साथ भी मेरी, बट अभी हम जो है कच्चा प्रॉफिट लेकर इसमें से निकल नहीं सकते। यहाँ से हम कच्चा प्रॉफिट लेकर इसमें से निकल जाएंगे, फिर पता चला कि ये जो है बारह सौ रुपये तेरह सौ रुपये से वापस ल्यूपिन अंदर घुमा, उस वक्त पे हमें जो है दर्द होगा। तो उससे अच्छा है अभी ऊपर जा रहा है तो इसको राइड करते हैं। जिस वक्त हमें लगेगा कि किसी भी छोटी टाइम फ्रेम को ब्रेक कर रहा है डिसाइसिवली और ल्यूपिन नीचे आ रहा है, उस वक्त पे नैन्सी जी हम जो है इसमें से प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे आराम से। अभी ऊपर चल रहा है तो चलते हुए स्टॉक में प्रॉफिट बुक करने का कोई फायदा नहीं है, जब तक अपना एक जोन अपना एक लेवल को ब्रेक करके नीचे नहीं आता ल्यूपिन, तब तक इसकी बी वेव अगर ये है तो उसको भी हम जो है एंजॉय करेंगे, पूरा प्रॉफिट निचोड़ने की जो है कोशिश करेंगे ल्यूपिन के अंदर। ल्यूपिन में बात हो गया रिलायंस, तो रिलायंस में आप बोल रहे थे, ठीक है, रिलायंस में मैं आपको चार्ट दिखाना चाहूँगा। रिलायंस में मुझे ऐसा कुछ कहीं पर भी चार्ट यहाँ पर तो नहीं नजर आ रहा है। आप कौन सी टाइम फ्रेम की बात कर रही है रिलायंस में वो मुझे एग्जैक्ट बताइएगा। बाकी छोटी टाइम फ्रेम में भी फिफ्थ वेव डेवलपिंग मोड में है, यहाँ पर भी फिफ्थ वेव जो है डेवलपिंग मोड में है, और मैंने आज सारी टाइम फ्रेम में इसका देख रहा था। यहाँ पर बी वेव है और सी वेव डेवलप करने के लिए नीचे आना है इसको, अभी ऐसा अपना पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में इंडिकेशन है। तो रिलायंस हो सकता है एक बार नीचे आ जाए, और यहाँ पर इसने पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में तो रिलायंस ने बहुत अच्छे से अब हमको जो है गिन गिन के वेव काउंट करवाई है अपनी ए आई बेस्ड सिस्टम ने, कि यहाँ पर इसने एक दो तीन चार पाँच बनाया, उसके बाद में ए बी और सी बनाया, उसके बाद में वापस यहाँ पर जो है फाइव थ्री फाइव डेवलप करके जिगजैग टाइप का करेक्शन करने के लिए ये नीचे आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो ये वाला लो है रिलायंस का जो कट सकता है, ऐसी संभावना है अभी भी चार्ट के ऊपर, ठीक है। तो हम इसको जुठला नहीं सकते हैं, ठीक है। पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में, वन आवर टाइम फ्रेम में मैं रिलायंस की अगर बात करूँ तो वन आवर टाइम फ्रेम में रिलायंस में देखिए यहाँ पर तो फिफ्थ वेव डेवलपिंग मोड में है, तो ये तो इंडिकेट कर रहा है कि मुझे छब्बीस हो जाना है एक बार, उसके बाद में मैं नीचे जो है आऊँगा एबीसी डेवलप करने के लिए। तो देखेंगे इसको फर्दर कैसा मूवमेंट रहता है, बट पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में अपना इंडिकेशन है कि ये एक बार यहाँ से सौ रुपये नीचे आ सकता है रिलायंस, तो थोड़ा ध्यान रखेंगे। लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप जल्दी नहीं करेंगे, जल्दबाजी नहीं करेंगे लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप करने के लिए, जब तक हमें जो है पैटर्न कंफर्म हम ना अपना जो है नहीं होता है। यहाँ पर सी वेव होने के बाद फिर ये वापस बी वेव को काटने आएगा, तब जाकर हम लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप जो है कर सकते हैं रिलायंस के अंदर दोस्तों। तो ये हो गया रिलायंस का बात।
ये नैन्सी जी आपकी जो कमेंट थी उसका मैंने आंसर दे दिया तीनों के तीनों स्टॉक के बारे में, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया था कि मैं आपको बताऊंगा कि क्या एग्जैक्ट है इसमें। ल्यूपिन में मेरा राय जो है क्लियर है, एमआरपीएल में भी संभावना है, बट एमआरपीएल ऐसा तो नहीं है कि जो लास्ट में उसका नीचे सी वेव था उसको भी नीचे ब्रेक करने आएगा, वो वो वाले पैटर्न नहीं रहेगी, वो उन्नीस बीस रुपये वाले लेवल नहीं रहेंगे अभी, ठीक है। एमआरपीएल में वो आप ध्यान में रखिए। और संभावना ये है 120 जाने की बहुत ज़्यादा है, बीस रुपये आने की बहुत कम है, ठीक है, वो भी मैं आपको बता दूं क्लियरली। निफ्टी पे चला जाता है, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में उसने जो है एबीसी का कंफर्म किया है, तो इसमें भी वही बात आकर खड़ी रहती है कि आ, मैं एक बार जो है इसको कैलकुलेट करना चाहूँगा और कहीं ना कहीं ये जो है <clears throat> 43 बार इसने लगाया है यहाँ पर नीचे आने में सी वेव को, तो क्या ये 43 बार में इसको काटेगा ऊपर की साइड में, वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ ऊपर की साइड में हम गिनेंगे 31 बार है, तो जो कुछ भी होना है तेज होना है। अगर ऊपर की साइड में इसको जाना है तो तकरीबन ये 10 यानी 150 मिनट के अंदर, ठीक है, कल 150 मिनट के अंदर इसको जो है 19,860 के जोन को काटना पड़ेगा। फर्स्ट 150 मिनट, ठीक है, 150 मिनट जो है उसके अंदर इसको यहाँ से जो है ये वाले जोन को काट देना पड़ेगा, अगर वाकई में ये इम्पल्सिव होकर जा रहा है। वरना वरना वन आवर टाइम फ्रेम में जो है वो अपना इंडिकेशन दिखा रहा है सी वेव डेवलप करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर भी दो चीज़ें हैं कि इसने जो है यहाँ पर ए बी और सी बना लिया है, उसके बाद में ये जो है वापस यहाँ पर बी से लेकर सी बनाने के लिए वापस चला आ जाएगा। अगर ये ऊपर के बी पॉइंट को काट के ऊपर नहीं जाता है तो ये वापस जो है पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में ये वन आवर टाइम फ्रेम में सी वेव डेवलप करने के लिए आएगा। तो कल के शुरुआत के दो घंटे है बहुत ही ज़्यादा मायने रखेंगे निफ्टी के लिए। अगर निफ्टी ने ये जोन को काटा, 19,860 को काटा, तो निफ्टी जो है ऊपर की साइड में निकल जाएगा और यहाँ से जो है ये नौ नंबर के ऊपर चला जाएगा और ये जो है ओवरऑल ये दस नंबर वाला हो जाएगा काम, यहाँ तक ये पूरा का पूरा होगा, ये दस नंबर में आ जाएगा और ये जो है ग्यारह नंबर से ये ऊपर की साइड में यहाँ से कंटिन्यू हो जाएगा और बीस हज़ार दो सौ, बीस हज़ार पाँच सौ के लेवल को टच करता हुआ नजर आएगा। तो ये शुरुआत के दो घंटे में ध्यान रखेगा, 19,870 के जोन को काटता है तो हम इसको हल्के में नहीं लेंगे। उसके बाद में इसमें लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप करेंगे और टारगेट अपना जो 20,200 से लेकर 20,500 तक का रहेगा निफ्टी के अंदर। बैंक निफ्टी में देख लेते हैं तो बैंक निफ्टी में क्या चल रहा है वो हम अगर मैं बताऊँ तो बैंक निफ्टी में वन आवर टाइम फ्रेम में उसमें भी वही सेम वाला प्रिडिक्शन है अपना, बट यहाँ पर एक चीज़ है कि ए बी सी इसने जो है क्या कर रखा है वाकई में।
और दूसरी एक संभावना है कि यहाँ पर जो है सी वेव बनाने में जो वक्त लगा है उससे कम वक्त में यहाँ पर ये जोन को काटना चाहिए अभी ऊपर जाते वक्त बैंक निफ्टी। अगर नहीं काटेगा तो वापस जो है ये 44,556 के जोन में आता हुआ नजर आएगा। और 15 मिनट टाइम फ्रेम में एक बार मैं देखूँ तो इसमें जो है 200 ईएमए के आसपास कंसोलिडेशन बैंक निफ्टी जो है करता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ से इसको जो कुछ भी करना है थोड़ा क्विक मूव देखना रहेगा, फास्ट मूव देखना रहेगा। फिर, फिर से मैं बोलूँ 120 मिनट वाला जो निफ्टी वाला सिनेरियो था उसके अंदर इसको जो है यहाँ पर ये काटना पड़ेगा कल, ठीक है। उसी इसमें भी वही टाइम लगेगा शुरुआत के, यानी 12 बजे तक ये जो है साढ़े ग्यारह से 12 बजे के तक इसको जो है 46,300 के जोन को ऊपर काटना पड़ेगा। तकरीबन तकरीबन 400 और 600 700 पॉइंट की मूवमेंट ऊपर की साइड में बैंक निफ्टी में आनी चाहिए। और निफ्टी में भी सेम एज वही अपना जो मैंने बताया उस जोन को 300 तक के लेवल को जो है अचीव करना पड़ेगा। तो निफ्टी बैंक निफ्टी में मैंने बता दिया, अदरवाइज वो नहीं कर पाया 12 बजे तक तो समझ लीजिएगा कि वो कहीं ना कहीं सी वेव डेवलप करने के लिए नीचे 700 पॉइंट और आएगा, ठीक है, नहीं 1100 पॉइंट तक नीचे आ सकता है सी वेव अपना कंप्लीट करने के लिए। तो और यहाँ पर वो अगर हुआ फोर्थ नंबर को नीचे उसने ब्रेक किया तो ये पूरा का पूरा एक नंबर में चला जाएगा ए वेव में, फिर बी करके सी करेगा। तो टोटल ओवरऑल बात हो गया निफ्टी बैंक निफ्टी के बारे में। बिटकॉइन में आज थोड़ी सी हरियाली नज़र आई है और हमारा जो बात था मैं बोल रहा था बिटकॉइन जो है ऊपर की साइड में निकलेगा, ऐसा बड़ी टाइम फ्रेम में इसका इंडिकेशन है और <clears throat> कहीं ना कहीं वैसा होता हुआ हमें नज़र भी जो है आया है दोस्तों। तो देखेंगे इसमें भी फर्दर कैसा मूवमेंट रहता है। यहाँ से अगर ऊपर निकलता है वन आवर टाइम फ्रेम को ब्रेक करके तो यहाँ से कम से कम ये जो है तीन हज़ार पॉइंट तक की ऊपर जो है चाल आ सकती है बिटकॉइन के अंदर, ठीक है। तो ये कंसोलिडेशन है, ये पूरा का पूरा यहाँ पर जो कंसोलिडेशन हुआ है इसको ब्रेकआउट ऊपर की साइड में अगर डिसाइसिवली देता है तो ये तीन हज़ार पॉइंट तक की मूवमेंट दे सकता है यहाँ से, ठीक है। तो ये बत्तीस हज़ार तैंतीस हज़ार तक चला जाएगा बिटकॉइन। गोल्ड को देख लेते हैं, गोल्ड में 73 पॉइंट की तेजी है, उसमें तो वन आवर टाइम फ्रेम में जैसा इंडिकेशन है और यहाँ से ये ऊपर जा रहा है। तो वाकई में अगर इम्पल्सिव, मुझे वक्त के हिसाब से तो नहीं लग रहा है कि ये इम्पल्सिव है, तो अगर ये इम्पल्सिव है और निकल जाता है बी पॉइंट को ब्रेक करके तो ये जो है फिर से 69,000 तक के जोन में ऊपर जा सकता है, ठीक है। बहुत बड़े पॉइंट है बट बड़ी टाइम फ्रेम में वही मेरा इंडिकेशन है। डिटेल एनालिसिस आप देख लीजिएगा, कल वाला वीडियो जो लास्ट लास्ट मैंने फ्राइडे को अपलोड किया था तो आप समझ जाएंगे कि गोल्ड में मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। यूएस ऑयल और क्रूड, क्रूड में दोस्तों देखिए, क्रूड में सेवेंटी सिक्सटी सेवन थाउजेंड का जोन जो है उसने ब्रेक कर दिया है ऊपर की साइड में और अभी जो है ये फिर से तैयार हो गया है और एक नेक्स्ट टारगेट इसका जो है सात हज़ार पाँच सौ इकहत्तर के आसपास। तो जैसा I think Girish जी बोलते थे क्रूड के बारे में ज़्यादा मुझे पूछते थे गिरीश जी, तो गिरीश जी देखिए आप अगर ये वीडियो को देख रहे हैं तो आप जैसा हमारा बात हुआ था और जैसा मेरा कॉल था 53,000 से वो चल रहा है और अभी भी चलेगा, ठीक है। थर्ड नंबर का वेव डेवलपिंग मोड में है और सबसे ज़्यादा तेज और सबसे ज़्यादा बड़ी मूवमेंट वाले अक्सर तीन नंबर के वेव जो होते हैं वही होते हैं, ठीक है। क्रूड के अंदर आप आने वाले वक्त में और तेज़ी देख सकते हैं और इसको ब्रेक करने के बाद अभी रिसेंट में इसका एक टारगेट जो है ये 7500 के आसपास का निकल के आ रहा है और <clears throat> ओवरऑल जो वक्त लगा है यहाँ से यहाँ तक का, ठीक है, यहाँ तक का भी अगर हम गिने या यहाँ तक, यहाँ से अपना एक नंबर काउंट हुआ है तो ये जो वक्त लगा है उससे कम वक्त में अगर इसको ऊपर काटना है तो 9600 का जो जोन है उसको टच करता हुआ नजर आएगा क्रूड, ठीक है। तो ओवरऑल बात हो गया सारा अपना। स्टॉक स्पेसिफिक मुझे बात करना था टेक महिंद्रा के बारे में। देखा दोस्तों क्या बात हमारा चल रहा था, मैं क्या बोल रहा था, मैं बोल रहा था सब नेगेटिव बोल रहे हैं, मगर मुझे लग रहा है कि सोमवार को टेक महिंद्रा ऊपर की साइड में निकल जाएगा। आई थिंक कल का वीडियो था या परसों का वीडियो था उसमें मैंने बोला था और वो था मेरा कॉन्फिडेंस पाँच मिनट टाइम फ्रेम की 200 को ईएमए को टच करने वाला, ठीक है। अभी जो है यहाँ पर प्राइस था, मैंने बोला था 1080 के आसपास है, ये सबसे पहले ट्राई करेगा ग्यारह सौ बीस, पंद्रह से लेकर 1120 में जाने का और एग्जैक्ट वही हुआ। और अभी जो है कंसोलिडेशन करके ऊपर जा रहा है। अभी इसका नेक्स्ट टारगेट हो गया चेंज और ये 15 मिनट टाइम फ्रेम की 200 ईएमए को टच करने 1140 1142 के आसपास जाएगा और वैसा होता हुआ नजर आएगा। और वो जो है इस तरह से कहीं ना कहीं कल जो है मूवमेंट रहने वाला है अच्छा खासा। कल और 20 से 30 रुपए टेक महिंद्रा बढ़ सकता है, संभावनाएं बहुत ज्यादा है। और ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो वन आवर टाइम फ्रेम की 200 की ईएमए जो है 1150 के आसपास सबसे पहले ये कोशिश करेगा जाने की। और वाकई में अगर इसको इंपल्सिव वेव डेवलप करना है टेक महिंद्रा के अंदर तो ये जो है 1250 1260 के जोन को ये जो है काटता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर जो वक्त अपना लगा है, यहाँ से टोटल ओवरऑल ये जो वक्त लगा है ये वक्त उससे पहले उससे कम वक्त में, ठीक है। तो मैं ओवरऑल अपना जो एक रिट्रेसमेंट वाला टूल है उसको मैं ट्राई करके देखता हूँ, अगर मुझे मिल जाता है तो यहाँ पर अगर मैं यहाँ तक का भी मार्क करूँ तो टेक महिंद्रा को है फोर्थ ऑफ अगस्त से पहले 1250 के जोन को ऊपर काटना है। तो आप सी लेकर भी जा सकते हैं, फ्यूचर में लॉन्ग पोजीशन भी बिल्डअप कर सकते हैं। अपने जो अपनी पोजीशन हो उसको हेज जरूर कीजिएगा, हेज करके चलिएगा। और ये वाले टारगेट को हम टाइम वाइज टारगेट मानते हैं और प्राइस वाइज टारगेट जो है अपना 1260 का मानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हो सकता है बड़ी मूवमेंट आए और 40 40 50 50 रुपए की मूवमेंट जो है टेक महिंद्रा के अंदर दिखाई दे सकती है, खराब रिजल्ट आने के बावजूद भी।
ठीक है। तो ये बात हो गया ओवरऑल अपना वीडियो का। जी पावर इंडिया लिमिटेड में पाँच रुपये का मोमेंट तीन परसेंट आज चला है, बहुत अच्छा है, मुझे अच्छा लगा। और शायद स्टॉक ने भी जो है हमारी बात सुन ली है कि मुझे जो है मल्टी बैगर होना चाहिए साबित। अगर चंद्रेश सर इतना कॉन्फिडेंस मेरे अंदर दिखा रहे हैं तो मैं खुद अपने आप पे क्यों कॉन्फिडेंस ना दिखाऊँ और ऊपर की साइड में जो है एक हज़ार के लेवल के लिए निकल जाऊँ, ठीक है। <laughs> कम क्यों बोले, अगर बोलना ही है तो हमें। <laughs> तो ठीक है, देखते हैं फर्दर कैसा अपडेट रहता है। देखिए कॉलपाल नीचे आया है और कॉलपाल की बात कर लेते हैं, ठीक है। एक लास्ट और मैं वीडियो को ख़त्म करूंगा। देखिए आज वक्त नहीं है, बहुत कम वक्त है, मेरा शेड्यूल बहुत बिजी था, फिर भी मैं जो है ट्राई किया, मुझे लगा कि आता हूँ और जो आपसे डिस्कस कर लेता हूँ ये पूरा का पूरा जो अपना बातचीत है वो। कॉलपाल को एक बार मैं देख लूँ, कॉलपाल कहाँ गया, ये रहा, ठीक है। आज जो है उनतीस रुपये नीचे आया है, तो क्या है फर्दर अपडेट। और जब तक ये वाला जोन मुझे तो लग रहा है नहीं ब्रेक करता है उन्नीस सौ नब्बे तक तक इसमें आपको जो है अपनी स्टॉप लॉस जो है अपना पोजीशन है जो काटनी नहीं चाहिए, ठीक है। और भी ऊपर मूवमेंट कर सकता है। और पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में भी मैं देखूँ तो क्या इसमें इंडिकेशन है, ठीक है। फ्रेश लॉन्ग यहाँ से ऊपर बनेगा, फ्रेश लॉन्ग यहाँ से ऊपर बनेगा और फ्रेश शॉर्ट जो है यहाँ से नीचे बनेगा, ठीक है। ये मैं आपको जोन बता दूँ, एक बॉक्स में ड्रॉ करके लास्ट में कॉल पाल में जा, फिर मैं वीडियो को जो ख़त्म करना चाहूँगा, ठीक है। ये बॉक्स को जब तक ब्रेक करता है, ये दोनों आपका हो गया ऊपर नीचे वाला लेवल, जब तक ये ब्रेक नहीं करता तब तक आप लॉन्ग और शॉर्ट पोजीशन जो बिल्डअप नहीं कर सकते। तो यहीं पर मैं वीडियो को ख़त्म करता हूँ। एम आर पी एल सौ रुपये के लिए अभी तैयार हो गया है, ठीक है। अभी उसका जो लास्ट रिक्वायरमेंट था दो तीन रुपये शॉर्ट हो रहा है नीचे से, बट मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं ये सौ रुपये बहुत ही जल्द आने वाले वीक में चला जाएगा। तो यहीं पर मैं वीडियो को ख़त्म करता हूँ। Thank you for watching video दोस्तों, थैंक यू वेरी मच. आप अगर नए हैं तो हमारी चैनल को आप दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए, ठीक है। इसी बात के साथ मैं वीडियो को ख़त्म कर रहा हूँ। नैन्सी जी, आई होप आप समझ गई होंगी मैंने एम आर पी एल, ल्यूपिन और रिलायंस के अंदर जो मैंने बात किया। तो thank you for watching video दोस्तों, थैंक यू वेरी मच. जय हिंद, जय भारत।